नमस्कार आप देख रहे हैं आपका अपना मोक्ष चैनल जहां पर मैं प्रेया पांडे आप सभी का धर्म कम से जुड़ी बातों में स्वागत करती हो और आज के इस खास वीडियो में हम बात करेंगे कि यदि हम अपनी पूजा में अपनी मंदिर में घर के मंदिर में पूजा करते समय फूल चढ़ाते हैं तो पूजा करने के बाद उन फूलों का करेंगया दोस्तो हिंदु धर में पुष्प का धार्मिक महत्व भी होता है देवी देवताओं को प्रसंद करने के लिए सभी प्रिकार की पूजा में फूल चड़ाए जाते है पूजा में चड़ाने के बाद फूल अक्सर सूख जाते है कुछ लोग इन्हें फेक देते हैं लेकिन ऐसा करना सही नहीं होता है तो चलिए आज हम इस वीडियो में जानते हैं कि इस दौरान जब हम पूजा में इस तरह से फूलों का इस्तेमाल करते हैं तो उन फूलों को फेकना नहीं चाहिए तो करना क्या चाहिए दोस्तों आपको बता दें कि पूजा में चड़े फूलों का खाद्य बनाना भी बहतरीन विकल्प है फिर आप इन्हें पौधों के गमले में डाल सकती है इस तरह से फूलों का इस्तेमाल करने का लाभ भी आपको मिलेगा धार्मिक मानेता क्या कहती है? धार्मिक मानेता ये कहती है कि पौधों में फूलों का खाद्य बना कर डालना सही माना जाता है ऐसा करनी से सौभागे में व्रिधी भी हो सकती है जब मंदिर में पूजा की जाते हैं तो आशिरवात की तौर पर फूल मिलते हैं इन्हें आप एक लाल कपड़ी में बांध कर तिजोरी में रख सकती है मानेता के मुताबिक इन फूलों को तिजोरी में रखने सी धन में बरक्कत होती है इतना ही नहीं आपकी आर्थिक स्थिती भी मजबूत होती है यदि आपनी पूजा में लाल गुलाद या फिर गेंधी का फूल चड़ाया है तो सुखाने के बाद प्रशाद के तौर पर इसका सेवन भी किया जा सकता है इन फूलों को आप भोजन में डाल कर भी खा सकते हैं खास बात तो ये है कि ऐसा करने से आपकी सेहत भी बहतरीन रहेगी और रोगों से बचाओ होगा जड़े आपको हमारी द्वारा दी गई ये खास जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कमेंट शेयर करके जरूर बताईएगा दोस्तो